Hello friends, welcome to Gargi classes. आज डेट है 18 सितंबर 2020 और देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस के एडिटोरियल पेज पे और आइडिया पेज पे कौन-कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं। देखो, आज अपन तीन आर्टिकल्स डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आर्टिकल डिस्कस करेंगे pandemic and the and federalism. हमारा जो इंस्टीट्यूशन है, हमारा जो सिस्टम है, पॉलिटी गवर्नेंस का सिस्टम या पॉलिटी जो है हमारी, वो फेडरेशन बेस्ड है। वैसे तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के फर्स्ट आर्टिकल में ये चीज़ लिखा हुआ है, India that is Bharat is, Bharat is a union of states. ठीक है, यूनियन का मतलब क्या होता है, फेडरेशन और यूनियन का आप डिफरेंस कमेंट बॉक्स में आप मुझे बता सकते हो। ठीक है, तो ये अपन जानने की कोशिश करेंगे कि पेंडेमिक के टाइम पे किस तरीके से क्वेश्चन रेज हुए हैं फेडरलिज्म के अगेंस्ट में और किस तरीके से एक कॉपरेट, एक कॉपरेशन देखने को मिला है जो कि आगे आने वाले बहुत सारे इश्यूज है, फॉर एग्जांपल वाटर क्राइसिस हो गया, क्लाइमेट चेंज हो गया, इनको टैकल करने में भी कैसे हेल्प कर सकता है वो जानने की कोशिश करेंगे। फिर आर्टिकल अपन डिस्कस करेंगे ये वाला आउट एंड इक्वल, होमोसेक्सुअलिटी से रिलेटेड सुप्रीम कोर्ट ने 2018 में एक वर्डिक्ट दिया था जिसमें होमोसेक्सुअलिटी को म-, एक क्रिमिनल एक्ट ना, मतलब एक तरी-, एक तरीके से जो प्रीवियसली क्रिमिनल एक्ट बताया जाता था, ऑफेंस बताया जाता था, उसको सुप्रीम कोर्ट ने नलीफाई कर दिया और ये बोल दिया कि अब से होमोसेक्सुअलिटी इंडिया में एक कोई ऑफेंस कंसिडर नहीं किया जाएगा। तो उससे रिलेटेड आर्टिकल है, अच्छा आर्टिकल है, देखेंगे इसमें अपन अभी क्या डेवलपमेंट्स आ रहे हैं, क्या आगे होना चाहिए। ठीक है, फिर ये article faith in the machine, machines में जो सॉफ्टवेयर्स में जो मशीन, मशीन लर्निंग हो गया या सॉफ्टवेयर बेस्ड जितने भी मैकेनिकल मशीन्स हैं उन पे कैसे अपन रिलाई कर रहे हैं धीरे धीरे, किस तरीके से जो वैल्यूज़ हैं, मॉरल इश्यूज़ हैं, उनको हम मशीन के हाथों हैंडल करने की कोशिश कर रहे हैं, वो अपन जानने की कोशिश करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। First article pandemic and federalism. यह आर्टिकल लिखा गया है श्रीनिवास चोकाकुल के द्वारा। कोविड नाइन्टीन आउटब्रेक जैसे ही हुआ तो इंडिया ने जिस तरीके से रिस्पॉन्स किया वो अच्छा था, बट अभी भी केसेस लगातार बढ़ते जा रहे हैं। 50 लाख से ज़्यादा लोग इन्फेक्ट हो चुके हैं। दूसरी तरफ आप देखोगे तो 80 हज़ार से ज़्यादा लोगों की जानें जा चुकी हैं। तो इस कोविड नाइन्टीन ने अपने आप में एक क्वेश्चन मार्क लगाया इंडियन पॉलिटी पे, जिसमें जो कंट्री में जो फेडरलिज्म की पावर है, फेडरलिज्म में जो प्रॉब्लम्स आती हैं या फेडरलिज्म के बेस पे हम कितना आगे बढ़ सकते हैं, उन सारी चीज़ों पे एक क्वेश्चन मार्क लगा दिया है। और उन क्वेश्चन मार्क्स को कहीं ना कहीं टैकल करने में एक फेडरलिज्म का जो एक कॉन्सेप्ट है ना, कि जहाँ पे छोटे-छोटे अलग-अलग स्टेट्स, अलग-अलग आइडियोलॉजी वाले लोग एक साथ आकर के फिर सेंटर के साथ में कोलैबोरेट करके इस पेंडेमिक को टैकल करने की कोशिश कर रहे हैं।
ये बात ठीक है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने मार्च एंड में यूनिलैटरल रिस्पॉन्स देते हुए एक नेशन वाइड लॉकडाउन इम्पोज किया, बट फिर जैसे ही टाइम आगे बढ़ा तो एक तो ये तो यूनिलैटरल रिस्पॉन्स था, बट केयरफुली सेंट्रल गवर्नमेंट ने स्टेट्स के साथ में कोलैबोरेट किया और इस पेंडेमिक के अगेंस्ट में फाइट कंटिन्यू की और वो अभी भी लड़ी जा रही है। और सबसे बढ़िया चीज़ जो निकल के आई वो ये कि जो डिफरेंट डिफरेंट पार्टीज़ के चीफ मिनिस्टर्स थे उन्होंने भी सेंटर के साथ में काम किया और आज आप देख रहे हो ये एक वैरायटी ऑफ चैलेंजेस जो लेके आ रहा है पेंडेमिक, जैसे कि आज जीएसटी कलेक्शन में कमी आ रही है तो स्टेट्स को पैसा नहीं मिल पा रहा कॉम्पनसेशन स्कीम के अंडर में, फिर भी स्टेट्स कोऑपरेट कर रहे हैं। दूसरी तरफ पेंडेमिक है वो लगातार बढ़ता जा रहा है, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ रिवाइव करने की बात कर रही कर रही है सेंट्रल गवर्नमेंट, तो वहाँ पर भी एक कोलैबोरेशन देखने को मिल रहा है। तो कहने का मतलब एक जो कॉपरेशन वाला जो फील होना चाहिए ना वो अपने को देखने को मिल रहा है। अगर पिछले कुछ महीनों की बात करें ना तो कंट्री ने एक कोऑर्डिनेटेड मैनर में सेंटर और स्टेट को काम करते हुए देखा है इस कलेक्टिव चैलेंज को एड्रेस करने में, ठीक है। तो ये जो रिस्पॉन्स है इसने कहीं ना कहीं सेंटर और स्टेट रिलेशनशिप में अभी तक जो अपन ने जितने भी आर्टिकल्स देखे हैं ना उनमें कहीं ना कहीं क्रिटिसिज्म ही मिला है इसका। कोऑपरेटिव फेडरलिज्म का, टीम इंडिया का जो आइडिया था उसके बेसिस पे जो नीति आयोग स्टैब्लिश किया गया स्टैब्लिश किया गया था, तो उनके आइडियाज़ को कहीं ना कहीं क्वेश्चन करते हुए आर्टिकल्स अपन ने डिस्कस किया था। बट ये आर्टिकल एक अलग अप्रोच दिखा रहा है, वही बता रहा है कि कलेक्टिव अप्रोच, एक कॉपरेशन देखा गया था जो कि बहुत अच्छी बात है, ठीक है। तो ये जो एक्सपीरियंस है ये हमें एक अपॉर्चुनिटी भी देता है कि हमारा जो सेवेंथ शेड्यूल है ना, जहाँ पे सब्जेक्ट्स को डिवीजन किए डिवाइड किया हुआ है कॉन्स्टिट्यूशन का सेवेंथ शेड्यूल, जिसमें तीन लिस्ट हैं, यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट, तो उसको रिविजिट करने की ज़रूरत है क्या, एक डिबेट सी चल पड़ी है इस पर। क्योंकि अभी क्या है, हेल्थ जो है वो स्टेट सब्जेक्ट है, अब स्टेट सब्जेक्ट है तो स्टेट इसमें लीडिंग रोल प्ले करेंगे, बट सेंटर ने जो एक असर्टिव रोल प्ले किया है, जैसे लॉकडाउन इम्पोज करना या फिर इस पेंडेमिक की वजह से इकोनॉमिक क्राइसिस देखने को मिले हैं लोगों को, तो उनको हेल्प करना, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना हो या फिर कैश ट्रांसफ़र हो, किसी भी तरीके से, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं एक डिबेट चल पड़ी है कि क्या सेवेंथ शेड्यूल ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें कुछ रिफॉर्म्स या रिव्यू करने की ज़रूरत है। तो इसके लिए एक ब्रॉड कंटूर डिसाइड करने की ज़रूरत है, एक ब्रॉडर पर्सपेक्टिव लेने की ज़रूरत है, तब जा कर के अभी तक जितने भी इश्यूज आए हैं सेंटर और स्टेट के बीच में, ठीक है, चाहे आप सीबीआई के इशू को लेके देख लो, चाहे वाटर क्राइसिस से रिलेटेड वाटर डिवीजन को लेके देख लो, बहुत सारे ट्रिब्यूनल सेंट्रल गवर्नमेंट ने स्टैब्लिश किए हैं, उसके बावजूद स्टेट्स हैं वो उन ट्रिब्यूनल्स के वर्डिक्ट को मानते नहीं हैं, ठीक है। तो इन सारे इश्यूज़ को अगर देखें, जो इमर्जिंग इश्यूज़ हैं उनको टैकल करने में बहुत ही एक इम्पोर्टेंट, एक कहते हैं ना कि किक स्टार्ट स्टिमुलस दे दिया है इस पेंडेमिक ने कि भैया आप और चीज़ों के बारे में भी सोचो, for example climate change, water crisis, इनके बारे में भी आप अब सोच सकते हो।
अब बात ये आती है, प्रीवियस जो आर्टिकल्स थे उन्होंने तो इस तरीके से रिप्रेजेंट किया है कि जो एक डिस्ट्रीब्यूशन पावर होती है ना सेवेंथ शेड्यूल के अंडर में, तो उसमें क्या होता है, जब स्टेट सब्जेक्ट पे कोई भी सेंट्रल गवर्नमेंट मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट कोई भी कानून बनाती है तो वहाँ पर स्टेट का भी कंट्रीब्यूशन होता है उसमें फाइनेंशियली, और सेंटर भी कुछ ना कुछ सेंटर सेंटर भी कुछ ना कुछ फंड उसमें अलोकेट करती है। तो ऐसी स्कीम्स को अपन क्या बोल देते हैं, centrally sponsored scheme, state subject पे जो बनती है या फिर कॉन्करेंट लिस्ट में जो बनते हैं। तो कहने का मतलब ये है सेंटर अपना सपोर्ट वहां पर देती है जब भी कभी भी स्टेट लिस्ट से रिलेटेड कोई लॉ बने तो। तो यहाँ पर सेंटर का रोल आ गया। दूसरी तरफ एक आर्ग्यूमेंट और आया था जिसमें यह बताया गया था कि डिफेंस जो है वो नेशनल पब्लिक गुड है, तो उसमें स्टेट्स का भी रोल होना चाहिए, स्टेट्स की भी अकाउंटेबिलिटी, स्टेट का भी पार्टिसिपेशन होना चाहिए। तो अल्टीमेटली कहने का मतलब आप दोनों पर्सपेक्टिव से आप देखो, स्टेट लिस्ट लिस्ट में या फिर डिफेंस जो कि यूनियन लिस्ट में आता है, तो इन दोनों में आप देखो तो पॉइंट ये निकल के आता है कि हमें कहीं ना कहीं इनको सेटल आउट करने की ज़रूरत है या फिर इन पे काम करने की ज़रूरत है। तो इस डिबेट को अल्टीमेटली सेटल डाउन किया गया तीन इंपॉर्टेंट काउंट्स में, मतलब तीन आउटकम अपन देख सकते हैं इस डिबेट का। पहला तो ये कि जो फेडरल ऑर्गेनाइजेशन है ना, जिसमें एक तरफ सेंटर है दूसरी तरफ स्टेट्स हैं, उनको रिवाइज करो, रिफ्रेम करो, रिविजिट करो, एक बार फिर से रिव्यू करो आप इनको। दूसरा, जो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स है, देखो दो तरीके की स्कीम्स होती हैं, एक तो सेंट्रल सेक्टर स्कीम, एक central sponsor scheme. Central sector scheme में 100% सेंट्रल गवर्नमेंट फंड देती है, जबकि सेंट्रल स्पॉन्सर स्पॉन्सर स्कीम की बात करें तो वहाँ पर सेंटर कुछ परसेंट जो है वो कंट्रीब्यूट करती है स्टेट्स के साथ मिल करके। ओके, ऐसे करके जो सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम्स हैं उनको लगातार करते रहो, पर मतलब कंटिन्यूटी रखो, बंद मत करो, बट रीस्ट्रक्चर्ड वे में कि किसका कितना कंट्रीब्यूशन होना चाहिए। साथ में ये भी देखने की ज़रूरत है कि ये स्कीम्स जो इम्प्लीमेंट हो रही है तो इसमें कहीं ना कहीं स्टेट्स के बीच में हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल इम्बैलेंस को भी कम किया जाए। वो कैसे? देखो हॉरिजॉन्टल का मतलब तो हो गया, मान लो राजस्थान, हरियाणा, एमपी, यूपी, ये चार स्टेट्स हैं, इनमें कोई स्कीम इंप्लीमेंट की जा रही है, मान लो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना। अब इसके अंडर में यहां से इन स्टेट्स को क्या करेगा, सेंटर फंड अलोकेट करेगा। तो फंड अलोकेशन जो होगा ये तो हो क्या हो गया, सेंटर से डायरेक्ट आ गया, ये तो हो गया हॉरिजॉन्टल। अब इसके अंदर क्या है कि कुछ स्टेट्स को तो ज़्यादा पैसा दिया जा रहा है, कुछ को कम दिया जा रहा है, ठीक है, अलग अलग इश्यूज के बेसिस पे। तो कहने का मतलब है अलग अलग स्टेट्स को अलग अलग ट्रीटमेंट मिल रहा है, उसको हमें कहीं ना कहीं टैकल करने की ज़रूरत है, ठीक है। तो हॉरिजॉन्टल सभी स्टेट्स के लिए सेंटर से डिवीजन आए और दो स्टेट्स के बीच में गैप क्या है, that is vertical. ठीक है, तो ये जो गैप है इसको हमें कहीं ना कहीं ख़त्म करने की ज़रूरत है और सेंटर इस चीज़ के लिए कहीं ना कहीं ऑब्लाइज्ड फील करे और ऑब्लाइज्ड है भी कि स्टेट्स जो भी एक्सटर्नैलिटीज़ मतलब अनएक्स मतलब अनएक्सपेक्टेड सर्कमस्टांसेस अगर बनती हैं, मतलब कि ऐसी परिस्थिति बन जाए जो कि स्टेट्स ने कभी सोची नहीं थी और जिन पे स्टेट्स का हाथ ही नहीं चलता, जैसे कि अभी मान लो कोई टैरिफ वॉर चल रहा है चाइना और इंडिया के बीच में, तो कुछ स्टेट्स हैं जैसे साउथ इंडियन स्टेट्स हैं, मैं गुजरात का एग्जांपल ले लेता हूँ, साउथ इंडियन स्टेट तो छोड़ो, वेस्टर्न इंडियन स्टेट ले लेते हैं, वहाँ पर से डेयरी प्रोडक्ट बहुत एक्सपोर्ट होते हैं। अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कुछ चाइना से इंपोर्ट होने वाले प्रोडक्ट पे टैरिफ इंक्रीज कर दिया। अब टैरिफ इंक्रीज इंडिया ने किया तो चाइना भी रिटेलिएट करेगा, तो डेयरी प्रोडक्ट पे चाइना ने टैरिफ इंक्रीज कर दिया, तो स्टेट गवर्नमेंट को तो परेशानी का सामना करना पड़ा ना, क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट के पास में रेवेन्यू आ रहा था डेयरी प्रोडक्ट से। तो वो जो चीज़ें हो रही हैं ना, जो एक एक्सटर्नैलिटीज़ बोला जाता है जिसपे स्टेट का कंट्रोल नहीं हो, तो उन पे कहीं ना कहीं सेंटर जो है वो स्टेट्स को सपोर्ट करे, अपना रोल प्ले करे प्रॉपरली। तो दूसरा ये हो गया। तीसरा जो है ये सेटलमेंट निकलता है कि एक अप्रोप्रिएट फोरम स्टैब्लिश करने की ज़रूरत है जहाँ पे कॉम्प्लेक्स और कंटेंशियस इश्यूज, जहाँ पे स्टेट सेंटर के बीच में कॉन्फ्लिक्ट आते हैं, दो स्टेट्स के बीच में कॉन्फ्लिक्ट आते हैं, उन इश्यूज को डिस्कस किया जाए अप्रोप्रिएटली। ठीक है, तो ऐसी कोई आप इंस्टीट्यूशन या फोरम स्टैब्लिश करो जहाँ पे सब लोग डिबेट कर सके, डिस्कस कर सके और उनका रिजल्ट निकाल सके। तो इस पूरे सिस्टम में या पूरे Discussion में अगर अपन फाइनल रिजल्ट पे पहुँचे तो कुछ तो ये कहते हैं कि क्या सब्जेक्ट जो हैं यूनियन और स्टेट लिस्ट में और कॉन्करेंट लिस्ट में इनको रिव्यू किया जाए, जिससे कि स्टेट और सेंटर दोनों के दोनों मिलके काम कर सके, तो कॉन्करेंट लिस्ट में ले जाया जाए। तो यहाँ पर कोविड नाइन्टीन का जो एक्सपीरियंस है ना, जिस तरीके से रिस्पॉन्स किया है सेंटर और स्टेट ने मिलके, जबकि कोई रिवीजन नहीं हुआ ना, सब्जेक्ट एज it is थे, सेवन शेड्यूल में कोई अमेंडमेंट नहीं हुआ, उसके बावजूद भी जो एक कोऑपरेटिव स्पिरिट जो देखी गई है ना, उससे हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है। और अगर हम रिव्यू या रिविजिट करना चाहते हैं इस सेवन शेड्यूल के पूरे पर्सपेक्टिव को, तो हमें एक बारीकी से इन चीज़ों को देखना पड़ेगा, एक न्यूएंस पर्सपेक्टिव के बेसिस पे आगे बढ़ने की ज़रूरत है। ठीक है, तो कंसिडर करें कि जिस तरीके से रिकॉन्सिलिएशन कर सकते हैं सेंटर और स्टेट्स के बीच में कि हाँ इनके बीच में जो गैप्स हैं उनको अपन सॉर्ट आउट करें, उनको ख़त्म करें, तो पेंडेमिक अपने आप में बेस्ट एग्जांपल देता है, रिपीटेड लाइन आ रही है। ठीक है, तो सेंटर का एफर्ट तो अभी अब धीरे धीरे क्या है, प्राइमरीली चेंज हो रहा है इकोनॉमी ऑफ स्केल लाने के ऊपर। कारण कि अब वैक्सीन आएगा, अब वैक्सीन प्रोक्योरमेंट के ऊपर अब आप क्या करोगे, हेल्थ तो वैसे तो स्टेट सब्जेक्ट है, अब वैक्सीन प्रोक्योरमेंट पे अगर सेंटर इंटरफेयर नहीं करेगा तो ये पेंडेमिक कंट्रोल नहीं होगा, और स्टेट इतने कैपेबल है नहीं कि वो फाइनेंशियली इन चीज़ों को अफोर्ड कर सके ज़्यादा महंगे वैक्सीन्स को। तो गवर्नमेंट का तो टारगेट ये हो गया कि इकोनॉमी ऑफ स्केल को इंश्योर किया जाए। दूसरा, नॉलेज प्रोडक्शन को इंश्योर किया जाए कि कैसे भी करके इंडिया में भी रिसर्च अच्छे से हो और हमारे डोमेस्टिक जो फॉर्म्स हैं वो कहीं ना कहीं ये प्रोडक्शन कर सके। और स्टेट्स के लिए स्टैंडर्ड्स और गाइडलाइन फिक्स की जा रही है। तो कहने का मतलब जो वाकई में सेंट्रल रोल होना चाहिए वो तो सेंटर कर रहे हैं, दूसरी तरफ स्टेट्स जो हैं वो इस क्राइसिस को हैंडल करने में डोमिनेटिंग रोल प्ले कर रहे हैं। तो आप देखो कितना अच्छा कोऑर्डिनेशन देखने को मिल रहा है स्टेट्स और सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच में, ठीक है। तो जो फंडामेंटल प्रिंसिपल है ना इन दोनों के बीच में, सेंटर और स्टेट्स के बीच में, वो है कोऑपरेटिव एडवांटेज, जो कि प्रिवेल करता रहा हमेशा से कि जब एक दूसरे का साथ देंगे तो हमें फ़ायदा ही फ़ायदा है, नुकसान कम है, ठीक है। जबकि अभी जो फंक्शंस हो रहे हैं ना वो हो रहे हैं कुछ रिस्पॉन्सेज को लेकर के, ये कोई परमानेंट नहीं है। कहने का मतलब अभी कोविड नाइन्टीन के केस में तो कॉपरेशन देख रहे हैं अपन, बाकी और केसेस में आप देखोगे तो वहाँ पर कॉन्फ्लिक्ट लगातार बना रहता है। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट जो टेक अवे है, जो आउटकम हम समझ सकते हैं कि हेल्थ डिस्पाइट कि ये स्टेट सब्जेक्ट है, स्टेट सब्जेक्ट होने के बावजूद एक कलेक्टिव थ्रेट बन के आया है, इसलिए एक फेडरल रिस्पॉन्सिबिलिटी का जो आप रिजल्ट है वो फंक्शनल बेसिस पे देख सकते हो, जहां स्टेट और सेंटर दोनों मिलकर के काम कर रहे हैं। तो इस कोऑर्डिनेशन को हम कैसे लंबे समय तक सस्टेन करा सकते हैं, ये बहुत बड़ी बात है, क्योंकि केवल ये तो एक सेगमेंट ही है, इसके अलावा बहुत सारे सेगमेंट है जहाँ पर लड़ाई होती रहती है सेंटर और स्टेट्स के बीच में। तो एक तो ये आता है इसके लिए कि भाई कॉन्करेंट लिस्ट में सब्जेक्ट्स को शिफ्ट कर दो, जिससे कि सेंटर है उसका भी रोल स्टेट्स के साथ में कोइंसाइड करे, दोनों एक दूसरे से आगे मतलब Discussion करके आगे मैटर्स पे काम करें, जैसे कि लेबर लॉज फॉर एग्जांपल, ठीक है। तो इसके लिए हाई लेवल ग्रुप जो स्टैब्लिश किया गया फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन के अंडर, तो उन्होंने भी ये बताया कि हेल्थ को कॉन्करेंट लिस्ट में ले जाओ। ऐसे ही एक कमेटी स्टैब्लिश की गई थी, अशोक चावला कमेटी, उन्होंने ये बोला वाटर जो अभी स्टेट सब्जेक्ट है उसको आप कॉन्करेंट लिस्ट में ले जाओ। तो इस तरीके से कॉन्करेंट लिस्ट में ले जाने के लिए भी रिकमेंडेशंस बहुत आ रही हैं। तो ये जो शिफ्टिंग होगी ना सब्जेक्ट्स की, वो क्या वाकई में फिजिबल है अभी करना, जब हमारे देश में सब नेशनलिज्म आ रहा है, रीजनल इश्यूज़ को लेकर के लोग नेशनल इश्यूज़ को सबसाइड कर रहे हैं या फिर नेशनल लेवल पर रिबेल कर रहे हैं कि हमें अलग होना है, चाहे साउथ इंडिया में हो, चाहे ईस्टर्न इंडिया में हो, नॉर्थ ईस्ट इंडिया में आप देख लो जो नागालैंड वाला इश्यूज़ है, टेरिटोरी मतलब <clears throat> अपने क्षेत्रीय इश्यूज़ को लेकर के वहाँ पर बहुत ज़्यादा एक इश्यूज को मतलब एक तरीके से प्रोटेस्ट हो रहे हैं, या एक कॉम्पिटिटिव फेडरलिज्म देखा जा रहा है, कोऑपरेटिव के साथ में कॉम्पिटिटिव, स्टेट्स के बीच में कॉम्पिटिशन और कॉम्पिटिशन को किस बात को लेके कि सेंटर से फंड कौन ले रहा है ज़्यादा। हरियाणा पंजाब के बीच में ये हो रहा है कि जो सतलज यमुना लिंक है उसमें से पानी किसको ज़्यादा मिलेगा। तो इस टाइम पे क्या वाकई में सब्जेक्ट्स को स्टेट सब्जेक्ट स्टेट लिस्ट से उठा के कॉन्करेंट लिस्ट में ले जाना वाकई में पॉसिबल है?
तो यहाँ पर जो हम कोऑपरेटिव फेडरलिज्म जिसको एस्पायर कर रहे हैं, जिसका हम फ्यूचर में देख रहे हैं कि जो हमारा कोऑपरेटिव फेडरलिज्म होना चाहिए, तो इस केस में क्या स्टेट्स एग्री होंगे अपनी खुद की पावर को छोड़ने के लिए, जो ट्रेडिशनली उनका खुद का ही डोमेन रहा है, जहाँ सेंटर का कोई रोल नहीं रहा है? ये होना बहुत मुश्किल लग रहा है। तो एक जो कलेक्टिव थ्रेट है ना, वो तो कहीं ना कहीं हमारे यहाँ पर कोऑपरेटिव फेडरलिज्म को दिखाई देता है, जहाँ सेंटर और स्टेट दोनों एक जगह एक तरफ आते हैं। वही बात है, कोविड नाइन्टीन दोनों का दुश्मन है, सेंटर और स्टेट का। अब इस सेंटर का कोविड नाइन्टीन दुश्मन है ना, और इसका दुश्मन स्टेट भी है, तो दुश्मन का दुश्मन दोस्त, इस तरीके से दोस्ती हो रही है केवल कोविड नाइन्टीन को कंटेन करने के लिए। वैसे तो स्टेट्स और सेंटर के बीच में कॉन्फ्लिक्ट चलते रहते हैं। तो अल्टीमेटली पॉइंट यही निकल के आता है कि एक कॉमन पूल ऑफ रिसोर्सेज को हम कैसे सस्टेन बना सकते हैं, कैसे हम सिक्योरिटी जो है, जितने भी थ्रेट्स आ रहे हैं ना आने वाले टाइम पे, उनको हम हैंडल कर सकते हैं, उसके लिए एक फोरम का होना ज़रूरी है जहाँ पे बातचीत हो। अब चाहे वो वाटर हो, एग्रीकल्चर हो, बायोडाइवर्सिटी हो, पॉल्यूशन हो, क्लाइमेट चेंज हो, इनका क्या है मेनली जो इशू इनको टैकल करने का जो एक पावर होती है ना, या अथॉरिटी है या फिर रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वो स्टेट सब्जेक्ट में होने की वजह से स्टेट गवर्नमेंट की हो जाती है। तो सेंटर इतना ज़्यादा यहाँ पे इन्वॉल्वमेंट नहीं शो करता। तो जबकि आज water crisis, climate change, pollution, biodiversity loss, agricultural loss, ये प्रेवलेंट है आज के टाइम पे, कॉमन हो चुके हैं, तो वहाँ पर सेंटर का रोल भी होना बहुत ज़रूरी है। इन कॉमन रिसोर्सेज को प्रिजर्व प्रोटेक्ट करना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इन सिक्योरिटी, सिक्योरिटी को इंश्योर करना जो कि लंबे समय तक चले, सस्टेन चल, सस्टेनेबल मैनर में चले, तो एक नया एक स्कोप आता है कि हम सेंटर स्टेट के जो रिलेशन को है एक नए तरीके से सोचें, और ये अपॉर्चुनिटी पेंडेमिक ने दे दी है हमें। ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, जीएसटी रिफॉर्म्स जब लाए गए थे ना, तो उस टाइम पे भी बहुत सारे सस-, मतलब डाउट्स थे स्टेट्स के मन में, बट जीएसटी जो है वो अभी काम कर रहा है ना। और ये नहीं है कि आप किसी के किस मतलब कोई भी डिसीजन आप ले रहे हो तो कंसेंसस केवल एक बार ही बनानी होती है। हाँ, जीएसटी, अ, इम्प्लीमेंट हो गया, इसका मतलब ये नहीं है कि स्टेट्स ने हंड्रेड परसेंट ही अपने आप को, अ, सबमिसिव मैनर में सेंटर के अंडर में अपने आप को सरेंडर कर दिया कि भाई आप जो कहोगे वो कर लेंगे। नहीं, नेगोशिएशंस तो कंटिन्यू चलते रहते हैं, बातचीत होती रहती है। तो जो कंसेंसस है ना, ये तो कंटिन्यूअस प्रोसेस है। तो ऐसे ही बातचीत होती रहनी चाहिए अलग फोरम पे भी। तो यहाँ पे अल्टीमेटली पॉइंट ये आता है कि हमारे यहाँ पे एक अप्रोप्रिएट फोरम होनी चाहिए जिससे कि इन पर्पजेज़ को हम हैंडल आउट कर सकें। जीएसटी काउंसिल का जो एक्सपीरियंस है वो इस चीज़ को टैकल करने में हेल्प कर सकता है। सेंटर और स्टेट्स ने मिलके जो जीएसटी रिफॉर्म लेके आए हैं तो वो कोई एक बार का काम नहीं था, ये तो कंसेंसस बिल्डिंग जो होती है ना, सबको मना करके, सबको राज़ी करके फिर काम करना, सबकी बातें सुनना, सबके जो ग्रीवांसेज हैं उनको एड्रेस करना, वो तो एक लगातार चलने वाली प्रोसेस है, एक सस्टेन डायलॉग है, डेलिब्रेशन लगातार होता रहता है, बातचीत होती रहती है। तो इस टाइम पे हमें टाइम, ये टाइम आ चुका है कि हम फिर से इंटर स्टेट काउंसिल जो है उसको री मतलब एक तरीके से रिविजिट करें, एलिवेट करें, एम्पावर करें, ठीक है। इंटर स्टेट काउंसिल में सेंटर और स्टेट्स की पार्टिसिपेशन होती है, तो यहाँ पर एक कोऑपरेटिव फेडरलिज्म हम और अच्छे से काम कर सकते हैं, ठीक है। तो आप मुझे एक कमेंट बॉक्स में बताओ कि इंटर स्टेट काउंसिल स्टैब्लिश कब की गई थी इंडिया में फर्स्ट टाइम। ये इंपॉर्टेंट एक बॉडी है, इससे रिलेटेड प्रीलिम्स में क्वेश्चन कई बार पूछ लिया गया है, पूछा जा सकता है, आप मुझे बताओगे कमेंट बॉक्स में। चलिए नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं, आउट एंड इक्वल। ये आर्टिकल बताया गया है कि सुप्रीम कोर्ट ने दो साल पहले जो कॉलोनियल एरा का जो एक कानून था जिसने कि होमोसेक्सुअलिटी को एक क्रिमिनल ऑफेंस बना दिया था इंडिया में, उसको स्टक डाउन कर दिया था दो साल पहले दो हज़ार अठारह में। तो जजमेंट जो था सुप्रीम कोर्ट ना, सुप्रीम कोर्ट का, उसने जो कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रीडम और इक्वालिटी का जो हमारा एक बेसिक, एक फंडामेंटल जो बेस है ना इंडिया का, उसको एक्सपेंड किया। अभी क्या हुआ है कि अभी सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया ने एक पीआईएल लगी हुई है दिल्ली हाई कोर्ट में, ठीक है, वो इसलिए कि एक सेम सेक्स मैरिज को रजिस्टर करवाने से रिलेटेड है वो इशू हिंदू मैरिज एक्ट 1955 के अंडर में, ठीक है। और उस पीआईएल का नाम है our law, legal system, society and values. तो इसमें सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया जो है वो ओपोज करते हुए दिखाई दे रहे हैं इस पीआईएल को, ठीक है। और उस पीआईएल को अपोज कर रहे हैं तो ये अपने आप में एक शॉकिंग चीज़ है कि जब सुप्रीम कोर्ट ने स्टक डाउन कर दिया इस कॉलोनियल एरा के क्रिमिनल ऑफेंस कंसिडर करने वाली इस होमोसेक्सुअलिटी को फ्री कर दिया है कि अब से वो क्राइम नहीं है, तो ये रजिस्ट्रेशन में प्रॉब्लम किस बात की? इस बात पर बातचीत होनी चाहिए, डिबेट होनी चाहिए, Discussion होना चाहिए कि जब सुप्रीम कोर्ट ने ये चीज़ डाल ही दी है, जब क्रिमिनल ऑफेंस ही नहीं है, तो इसको नैरो पर्सपेक्टिव में क्यों देख रहे हो, ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में भी तो देखो। आगे देखते हैं आर्टिकल क्या कहता है। देखो, आज हमारे देश में युवा बहुत सारे हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल डेमोक्रेसी है हमारे यहाँ पे, तो यहाँ पर जो एटर्नल वैल्यूज़ हैं जो ट्रेडिशनली चलती आ रही हैं उनको हम ये कहें कि वो चेंज नहीं होगी जस्ट because कि हम सिटीजन्स को लिबर्टी दें, उनका अधिकार दें, तो ये कहीं ना कहीं हमारी सोसाइटी और हमारे कानून को का अपकार करती है, अपमान करती है, डिससर्विस करती है। तो जहाँ पर सोसाइटी और लॉ हमेशा टाइम के साथ में चेंज होने के लिए कैपेबल भी हैं और चाहते भी हैं कि वो चेंज होते रहें, जिससे कि वो रेलेवेंट बने नहीं बने रहें, नहीं तो आउटडेटेड लॉज हो जाएंगे और टाइम के साथ में नहीं बदले तो वही बात, एकदम फ्लेक्सिबिलिटी अगर आप में नहीं है तो आप कैसे एडजस्ट करोगे, ठीक है। तो इस तरीके से टाइम के साथ में अगर चेंजेस सोसाइटी चाहती है, लॉ चाहता है, तो आप एटर्नल वैल्यूज़ का हवाला दे करके हमारे जो राइट्स हैं सिटीजन्स को जो मिलने चाहिए, आप उनको कैसे रोक सकते हो? This is a big question. तो अभी ज़रूरत है कि जो हमारा decade long mobilisation of idea है ना, कि जिन आइडियाज़ पे, जिन इश्यूज़ पे हम बातचीत करते रहते हैं, अगर उन पर देखें ना, तो जब जब भी प्रोटेस्ट हुआ है, और प्रोटेस्ट कहाँ होता है, इन कोर्ट रूम से बाहर की तरफ, तो उनका रिजल्ट ये हुआ है कि हमने अल्टीमेटली एक कंक्लूडिंग रिजल्ट जो है वो मिला कि होमोसेक्सुअलिटी अल्टीमेटली डीक्रिमिनलाइज कर दी गई सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। सिविल राइट्स मूवमेंट हुए हैं बहुत सारे, तो उनमें भी सफलता मिली है इंडियन सोसाइटी को कि उनकी जो, जो इन्होंने होमोसेक्सुअलिटी से रिलेटेड जो लोग होते हैं, इनकी क्वीर आइडेंटिटी बन जाती है, एक विचित्र आइडेंटिटी बन जाती है कि उनको इंडियन सोसाइटी एक्सेप्ट करे। कहने का मतलब सिविल राइट्स मूवमेंट हो रहे हैं, इसका मतलब लोग बहुत ज़्यादा मास लेवल पे पार्टिसिपेट कर रहे हैं। ब्रिटिशर्स ने अपना ये जो होमोसेक्सुअलिटी को क्रिमिनलाइज करने के लिए जो लॉ इम्पोज किया था वो विक्टोरियन फ्रेमवर्क पे बेस्ड था, जो कि बहुत नैरो पर्सपेक्टिव था। इवन दो इंग्लैंड में या ब्रिटेन यूके में भी ये जो होमोसेक्सुअलिटी का लॉ है उसको रिपील कर दिया गया था नाइनटीन मतलब ट्वेंटियथ सेंचुरी में ही, तो हम तो उनसे भी बहुत लेट हैं। जबकि इंग्लैंड ने, इंग्लिश लोगों ने या ब्रिटिशर्स ने ये जो लॉ लगाया था ना हमारे यहाँ पे कि होमोसेक्सुअलिटी अब अलाउड नहीं है, क्रिमिनल ऑफेंस है, तो इस चीज़ को भी इग्नोर किया था कि भाई हमारे रिलीजियस टेक्स्ट और स्कल्पचर्स जो हैं उनमें होमोसेक्सुअलिटी के लिए डिटेल आउट डिटेल्स दी हुई हैं। और देखने वाली बात तो ये भी है कि हमारी जो मेन स्ट्रीम है ना, पॉलिटिकल लीडर्स हैं, वो भी इस बारे में बात करते ही नहीं है कि हमारे यहाँ पर भी ट्रेडिशनली ये चीज़ एक्नॉलेज्ड है, मानी गई है कि होमोसेक्सुअलिटी एग्जिस्ट करती थी पास्ट में। ठीक है, तो साल बीत चुके हैं, डेमोक्रेसी लगातार बढ़ती जा रही है, तो ऐसे ही मोमेंट जो कि अपने अपने राइट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए जो अन्ना हजारे का मूवमेंट भी आया, इसी तरीके से जो होमोसेक्सुअलिटी से रिलेटेड जो सिविल सोसाइटी ने मिलकर के एक पूरा एक मूवमेंट बनाया, तो वो सारी चीज़ों ने कहीं ना कहीं इंडियन लॉज को चेंज करने की तरफ प्रेशराइज किया, फोर्स किया। चाहे वो वुमेन का राइट हो, अभी जो रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट ने क्लियर आउट किया है कि प्रॉपर्टी में वुमेन जो है वो अपना हिस्सा ले सकती है, चाहे माता पिता जिंदा हो या ना हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। दूसरी तरफ वुमेन को ये राइट दे दिया कि जहाँ पर चिल्ड्रन का गार्जियन जो था पहले मेल को ही कंसिडर किया जाता था, अब फीमेल को भी कंसिडर किया जाना शुरू हो गया। तो कहने का मतलब ये है कि जैसे जैसे डेमोक्रेसी स्ट्रांग हो रही है तो ऐसे मूवमेंट आते जा रहे हैं और कानून बदलते जा रहे हैं। तो सॉलिसिटर जनरल का जो आर्ग्यूमेंट है ना कि सुप्रीम कोर्ट का 2018 का जो वर्डिक्ट था वो केवल इतना ही सा था कि होमोसेक्सुअलिटी अब से क्रिमिनल ऑफेंस नहीं है, इससे इसके अलावा कुछ ज़्यादा कुछ नहीं। तो राइट आर्टिकल ये बोल रहा है कि ये नैरो रीडिंग है इस लैंडमार्क डिसीजन की।
क्योंकि आप किसी भी तरीके से जो ये सेम सेक्स यूनियन को रिकॉग्नाइज करने की बात कर रहे हो, उसको कोई लॉ रिकॉग्नाइज कर रहा है कि नहीं, पर सुप्रीम कोर्ट ने तो वर्डिक्ट दे ही दिया ना। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं एक इशू उठ के आता है कि अब एक वाइडर कंसिडरेशन की ज़रूरत है, कॉन्वर्सेशन की ज़रूरत है कि जहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने डिक्रिमिनलाइज कर दिया तो कौन-कौन से राइट्स इनके हैं, सबके इक्वलेंट राइट होने चाहिए। जैसे कि डोमेस्टिक वायलेंस का एक्ट आया, उसमें ये बोला गया कि किसको वाइफ ट्रीट किया जाएगा। तो इसके लिए आपने कानून ले लेके आए 2005 में पार्लियामेंट ने पारित किया protection of women from domestic violence act 2005। इसमें लिव इन लिव इन रिलेशनशिप में रहने वाले पार्टनर्स है ना, उनको भी प्रोटेक्शन दी गई थी, चाहे उनका मैरिटल स्टेटस कुछ भी हो, शादी की है या नहीं की, कोई मैटर नहीं करता। अगर लिव इन में भी है तो भी उनको भी डोमेस्टिक वायलेंस के अगेंस्ट प्रोटेक्शन दी थी। तो यहाँ पर गवर्नमेंट के पास में, सिविल सोसाइटी के पास में या कोर्ट के पास में ऐसा कुछ वैलिड रीज़न नहीं है कि कानून में जो चीज़ें बिल्कुल क्लियरली ना लिखी हुई हो या नए डेवलपमेंट हो रहे हैं तो उनको एक्सेप्ट ना करें। तो पॉइंट इतना सा आता है कि अभी जो भी इश्यूज निकल के आ रहे हैं इस होमोसेक्सुअलिटी से रिलेटेड पीआईएल के जो हियरिंग हो रही है, तो वहाँ पर इस क्वीर कम्युनिटी, that means इस विचित्र कम्युनिटी को भी नेचुरली आइडेंटिफाई करने की ज़रूरत है, रिकॉग्नाइज करने की ज़रूरत है लीगली। एक वाइडर कन्वर्सेशन होनी चाहिए इस पर और जल्दी से जल्दी एक कानून बनने की ज़रूरत है। ठीक है, नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं, फेथ इन द मशीन. ये आर्टिकल लिखा गया है कृष्ण कुमार के द्वारा। अभी एक आपने बार बार सुना होगा कि हम बार बार एक ही चीज़ देख रहे हैं कि सोशल मीडिया पे जो काम कंपनीज हैं उनसे हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वो कैसे भी करके जो हेट स्पीचेज जो चल रही हैं उनको अपने प्लेटफॉर्म से हटाएं। तो इसके पीछे यहाँ पर राइटर बोल रहे हैं कि ये जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स अगर इनसे डील करेंगे ना कि सोसाइटी को फिर हेल्प करे कि हेट्रेड ना फैले, चाहे वो बेंगलुरु में आउटब्रेक हो, कहीं पर भी कुछ भी हो, एक छोटा सा एक मैसेज हो या फिर कोई भी पोस्ट हो तो वो पब्लिक अन, एक अनरेस्ट क्रिएट कर देती है। तो यहाँ पर दो इश्यूज, दो रीजंस निकल के आते हैं, तब जाके हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं सोशल मीडिया से। पहला कि जो गवर्नमेंट बेस्ड जो इंस्टीट्यूशंस हैं, जो सोशल इंस्टीट्यूशंस हैं, उन्होंने अपना रोल छोड़ दिया और ये रिस्पॉन्सिबिलिटी आउटसोर्स कर दी कि भाई अब हमारे बस की बात नहीं है, अब तो आप ही करो। अब आप देखो जो काम एक सोशल इंस्टीट्यूशन को करना चाहिए, जैसे कि फैमिली हो गई, सोसाइटी समाज हो गया, कम्युनिटी हो गई, जिनको हेट स्पीच को या हेट रिलेटेड जो भी पोस्ट होती है उनको कंट्रोल करना चाहिए, वो अब मशीन बेस्ड कंपनीज काम करेंगी। एक तो ये कि हमने ये मान लिया, हमने छोड़ दी हमारी जिम्मेदारी। दूसरा, सोशल मीडिया कंपनीज को एक अलग ही स्पेयर मिल गया है अपने ऑपरेशंस कंडक्ट करने के लिए। जैसे कि इलेक्शन के टाइम पे हेटफुल एक्सप्रेशंस आते हैं तो सोशल मीडिया को कहा हुआ है कि भाई हेटफुल अगर कोई भी स्पीच या कोई भी आपके यहाँ पे पोस्ट आई हुई है तो आप उसको डिलीट करवा दो। तो आपने ऑलरेडी एंट्रस्ट कर रखा है सोशल मीडिया को कि भाई आप एम्पावर्ड हो हेट स्पीचेस को कंट्रोल करने के लिए। तो ये दो चीज़ें हैं ना कि एक तो सोशल इंस्टीट्यूशन ने अपनी जिम्मेदारी से हाथ हाथ धो लिया, छोड़ दिया उसको, और दूसरी तरफ हमने ऑलरेडी सोशल मीडिया कंपनीज को एक पावर दे रखी है कि भाई आप अपने डिजिटल टूल्स, सॉफ्टवेयर्स को यूज़ करो और इमोशन और वैल्यूज़ को ध्यान में रख करके फिर बाद में करो। तो मशीन कहाँ से समझेगी इमोशंस को, वैल्यूज़ को? This is a big question. इसी से इर्द गिर्द ये आर्टिकल है, समझेंगे अपन कि किस तरीके से आज मशीन जो है धीरे धीरे जो ह्यूमैनिटी का जो डोमेन है उसको ब्रीच कर रही है, उसमें आ रही है, और किस तरीके से ये चैलेंजेस लेके आ रही हैं धीरे धीरे। ओके, इसका आप एथिक्स में अच्छे से केस स्टडी में काम में ले सकते हो उसको, क्योंकि जब मॉरल वैल्यूज़ की बात आती है ना तो हेट स्पीच की बात डेफिनेटली अपन डालेंगे, और हेट स्पीच की जब बात आए तो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म की बात आ गई, और वहाँ पर सॉफ्टवेयर्स हैं वो ही फाइनल करते हैं कि कौन चीज़ सही है और कौन सी गलत है, किसको डिलीट करना है किसको नहीं करना। तो ये बड़ा सवाल है ये अपने आप में। तो ये कोई पहली बार नहीं है कि जब लिबरल डेमोक्रेसी जो कि बहुत मैच्योर हो गई है वहाँ पर इस तरीके के कॉम्प्रोमाइजेस देखे गए हैं। कमिटमेंट जो प्रिवेसी का था, जहाँ पर लोगों की जो खुद की एक प्राइवेट चीज़ें होती हैं, प्राइवेट इन्फॉर्मेशन होती हैं, उसको कॉम्प्रोमाइज़ किया हुआ बार बार देखा जा सकता है। अभी क्या आ रहे हैं इश्यूज, चाइना ने जो अभी एक्सेसिंग की है दस हज़ार इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज़ की, इंडिया की बात करें तो इंपॉर्टेंट सिटीजन्स की, तो उनके बारे में कहाँ से लीकेज हुआ, सोशल मीडिया से ही कहीं ना कहीं ट्रैक किया होगा उनको, ठीक है। तो इस तरीके से कॉम्प्रोमाइज़ होती दिख रही है प्रिवेसी। और आज राइट टू प्रिवेसी जो है वो ज़्यादा कोई इतना इंपॉर्टेंट न्यूज़ में भी इतना हाईलाइटेड नहीं रहता। चाइना तो करता ही है अपने लोगों को ऑब्जर्व, अमेरिका जैसी लिबरल डेमोक्रेसीज हैं वो भी इन चैलेंजेस का सामना कर रही हैं, और वहाँ के लोग जो हैं कुछ छोटी मोटी सुविधाओं के लिए अपनी जो ओल्डर फ्रीडम जो रही है, हमेशा से अपनी इंडिपेंडेंस रही है, उसको कंफर्टेबली छोड़ रहे हैं, बार्गेन कर रहे हैं, बस थोड़ी बहुत सुविधाएं मिल जाएं हमें। जैसे घर पे बैठे बैठे व्हाट्सएप चैट कर लें और वहाँ पर आप कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हो अपनी खुद की फ्रीडम को कि वो आपकी खुद की इन्फॉर्मेशन को डिटेल आउट वो एक्सेस कर पा रहे हैं। अब वो किस चीज़ पर्पज़ से यूज़ करेंगे वो किसी को पता नहीं है। तो एक देश की तरह अगर हम देखें तो जो हमारा right to freedom of expression जो है, इररेस्पेक्टिव ऑफ मीडियम जो है, इस पॉइंट से हम बहुत आगे हैं। कहने का मतलब ये है कि अगर हम पूरे देश में देखें तो right to freedom of expression speech इनकी अपन बात करते थे आर्टिकल 19 के अंडर में, तो वहाँ पर हमने इसको बहुत ही ब्रॉड पर्सपेक्टिव में देखना शुरू कर दिया और ये कह दिया कि मीडियम चाहे कुछ ही हो, चाहे आप face to face one to one conversation में बोलो या सोशल मीडिया के थ्रू अपनी एक्सप्रेशन दो, तो हमने मीडियम को तो मैटर ही नहीं रखा, बस ये देखा है कि right to freedom of speech and expression होनी चाहिए।
तो इस चीज़ को देखते हुए हमारी सोसाइटी जो है वो और ज़्यादा टॉलरेंट होती जा रही है जब जब फ्रीडम को सप्रेस किया जा रहा है। आज आपको थोड़े बहुत राइट्स दिए जा रहे हैं, थोड़ी बहुत सुविधाएं दी जा रही हैं, दूसरी तरफ आपके राइट अगर ख़त्म कर दिए जा रहे हैं तो वो कहीं ना कहीं प्रॉब्लमेटिक है कि नहीं अगर डेमोक्रेटिक कंट्री की अगर बात की जाए तो। चीज़ें जो हैं वो लगातार बढ़ती, मतलब चेंज होती जा रही हैं। आज जो झुकाव है ना वो लगातार टेक्नोलॉजी बेसिस पे चल रहा है। आज कुछ भी चीज़ हो, हर चीज़ को सर्विलांस किया जा रहा है, हर चीज़ को चेक किया जा रहा है डिजिटल डिवाइसेस के बेस पे। इसके लिए दो एग्जाम्पल भी यहाँ पे राइटर दे रहे हैं। हायर एजुकेशन का देखो, हायर एजुकेशन में स्टूडेंट पढ़ता है किस लिए कि वो अपनी खुद की मॉरल ग्रोथ को इंश्योर कर सके, अवेयरनेस ज़्यादा से ज़्यादा ला सके। और इंस्टीट्यूशन के एथोस क्या होते हैं कि कैसे भी करके बेस्ट प्रैक्टिसेस के थ्रू वो बढ़िया से बढ़िया नॉलेज को नर्चर कर सके, टेम्परामेंट ला सके स्टूडेंट्स में और वैल्यूज़ को एड ऑन कर सके, जिससे कि एक अच्छी सिविक लाइफ दी जा सके और सोसाइटी के लिए जो स्टूडेंट्स हैं वो पढ़ के जाके बाहर और अच्छा काम कर सकें। ठीक है, तो नॉलेज जो है वो कहीं ना कहीं हायर स्कूल में, आप हायर एजुकेशन में कहाँ से डिराइव करते हैं अपन, कि कोई दूसरे राइटर्स की लिखी हुई बुक्स को अपन पढ़ते हैं और फिर उसके बेसिस पे लास्ट ईयर में जाके थीसिस लिखते हैं। और थीसिस में ये कंडीशन होती है कि भाई आप कॉपी पेस्ट नहीं करोगे, आप अपने खुद के आइडियाज़ लिख करके आओगे, जो भी एग्जिस्टिंग रिसोर्सेज के बेसिस पे आपको अपने खुद ने एक्सपीरियंस किया है उसको लिखोगे। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं एक ट्रस्ट की बात आती है टीचर्स में, क्योंकि टीचर जो है वही तो नरेट करेंगे, वही तो गाइड करेंगे बच्चों को थीसिस लिखते टाइम पे। पर क्वेश्चन क्या है, यहाँ तक तो ठीक था पूरा सीन, अब क्या है, सॉफ्टवेयर्स ने टीचर्स को रिप्लेस कर दिया है। कैसे? सभी यूनिवर्सिटीज़ में जो थीसिस की जो डिसर्टेशन आती है ना, मतलब शुरुआती जो एक प्रपोजल आता है, मतलब पूरा कंप्लीट होने से प्री, ठीक है, तो उसको सबमिट करने से पहले एक सॉफ्टवेयर है वो क्लियरेंस देगा कि भाई ये जो थीसिस है, ये जो पूरा मैटर है जो बच्चे ने लिखा है अपने खुद के हिसाब से, वो कॉपी पेस्ट है या फिर अपनी खुद की एक्सपीरियंसेस को इसमें शेयर किया है। अब उस एग्जामिनेशन के बाद में फिर बाद में आगे चेकिंग होगी। तो यहाँ पे पॉइंट ये आता है कि पहले जहाँ पे 46 डेजिग्नेटेड स्पेसेस में उस थीसिस को निकलना होता था, अलग-अलग अथॉरिटीज से मिलना होता था, अलग-अलग तरीके के सवालों का जवाब देना होता था एक स्टूडेंट को, वो आज केवल एक सॉफ्टवेयर से जब सर्टिफिकेट ले लेता है तो प्रॉब्लम ख़त्म। अब टीचर्स को साइड में हटा दिया गया है, एक सॉफ्टवेयर बेसिस पे ये काम हो रहा है। तो ये अपने आप में सिचुएशन कितनी अजीब है कि जहाँ पे टीचर का जो रोल था, एक ह्यूमनिस्टिक रोल है, वो कितना डाउन होता जा रहा है। तो यहाँ पे मैसेज क्या है? क्लियर मैसेज ये है कि टीचर्स पे अब यूनिवर्सिटीज़ को ट्रस्ट नहीं रहा। और अगर आगे हम देखें कि हो क्या रहा है कि जो टूल्स हैं ना, मशीन टूल्स हैं, वो अब मार्केट में भी अवेलेबल हैं, बिक रहे हैं। तो ये कहीं ना कहीं एक इशू बन के आ रहा है कि किस तरीके से हमारे हायर एजुकेशन में भी मशीन्स ने अपने आप को असर्ट किया है। अब दुख की बात तो ये है कि जो टीचर्स थे जिन्होंने प्रीवियसली जितना कुछ काम किया, उन्होंने इस पूरे सिस्टम को जो सॉफ्टवेयर का एंट्री हुई उसको रैशनलाइज करने में भी कहीं ना कहीं हेल्प नहीं की, उनको करनी चाहिए थी। और अगर हम यहाँ पे ये एक्सपेक्ट करें कि जो मॉरल फंक्शंस हैं वो टेक्नोलॉजी परफॉर्म करेगी, तो यार यहाँ पर तो एक चीज़ बिल्कुल क्लियर हो जाती है कि टीचर्स का जो ह्यूमन एजेंसी वाला जो रोल होता है ना, जहाँ पे वो बहुत सारी वैल्यूज़ को देखते हैं, स्टूडेंट का बैकग्राउंड भी देखते हैं, स्टूडेंट की और भी चीज़ों को एनालाइज करने की कोशिश करते हैं, वो केवल एक मशीन करेगी। तो इस तरीके से तो टीचर की जो एजेंसी है, ह्यूमन एजेंसी, उसको मार्जिनलाइज किया गया कि नहीं, कम कर दिया गया। सिमिलरली स्कूल्स में सीसीटीवी कैमराज का लगाना, स्मार्ट रूम क्लासरूम्स बना दिए गए, जहां एक प्रिंसिपल जो है वो अपने ऑफिस में बैठे बैठे ये चेक करता रहता है कि टीचर ने ब्लैक बोर्ड पे क्या रख-, क्या लिखा और कहा क्या जाता है, बोले इससे ट्रांसपेरेंसी आ रही है और एक अकाउंटेबिलिटी इंश्योर कर पा रहे हैं हम टीचर्स की कि टीचर लापरवाही नहीं करे। तो ये जो सर्विलांस किया जा रहा है ना, देखा जा रहा है बार बार टेक्नोलॉजी के बेसिस पे, ये क्लासरूम्स में ज़बरदस्त तरीके से एंटर हो गया है। यहाँ तक कि पेरेंट्स जो हैं वो भी घर बैठे बैठे चेक कर लेते हैं कि स्कूल में क्या चल रहा है उनके बच्चे के आसपास में। तो ये जो स्टोरीज़ है ना, ये कहीं ना कहीं एक प्रॉब्लम क्रिएट करती हुई दिखाई दे रही है और टाइम के साथ में हमें बदलना पड़ेगा, जहाँ पे टीचर की जो एजेंसी है वो कहीं ना कहीं डाउनग्रेड होती हुई दिखाई दे रही है। ट्रांसपेरेंसी के नाम पे ये डिफरेंट टूल्स लाए जा रहे हैं और आज ये रूटीन लाइफ में भी रिपीटेडली काम हो रहे हैं। आज गवर्नमेंट स्कूल्स में सीसीटीवी लग रहे हैं तो प्राइवेट स्कूल्स में क्या स्मार्ट क्लासरूम्स बन रहे हैं। एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस हो या पब्लिक डिस्क्लोजर हो, हर एक जगह पे ट्रांसपेरेंसी टूल्स के नाम पे ये सॉफ्टवेयर आ चुके हैं। तो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस जो हैं वो तो देखो अपने रिसोर्सेज को और एफर्ट्स को पुट करती हैं अपनी वेबसाइट बनाने के लिए, जिससे कि वो मार्केट में कॉम्पिटिटिव बनते रहें। कहने का मतलब ये है कि जो क्वालिटी वाकई में एजुकेशन में देनी चाहिए उसके बजाय कहाँ पे केवल दिखावा कंप्यूटर पे कि किस वे-, किस यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे ज़्यादा क्रिएटिविटी अपने को दिखाई दे रही है, उस तरफ ही मूव कर लेते हैं एडमिशन के लिए, या फिर उस तरफ की यूनिवर्सिटीज़ हाईलाइट हो रही हैं। तो कहने का मतलब जो पब्लिक पॉलिसीज़ बनती है हायर एजुकेशन में, वहाँ पर अब केवल एक्रेडिटेशन की ही बात रह गई है कि कैसे भी रेगुलेटर जैसे यूजीसी है तो उससे यूनिवर्सिटी क्या करती है, परमिशन ले लेती है, यूजीसी अप्रूवल ले लिया, फिर नैक ले लेते हैं, एनएएसी।
ठीक है, फिर एनबीए ले लेते हैं, मतलब डिफरेंट डिफरेंट केवल केवल एक्रेडिटेशन लेने की कंपटीशन होड़ लगी हुई है, और उसमें भी क्या वेबसाइट के ऊपर ज़्यादा रिसोर्सेज और एफर्ट लगा करके। तो अभी जो नई एजुकेशन पॉलिसी आई है उसमें भी ये चीज़ ज़्यादा एम्फेसाइज की जा रही है, डिजिटल रिसोर्सेज का ज़्यादा से ज़्यादा रोल होगा। एपेक्स रेगुलेटरी जो बॉडी होगी वो टेक्नोलॉजी का यूज़ करेगी, ह्यूमन इंटरफेरेंस को रिड्यूस करके और एफिशिएंसी और ट्रांसपेरेंसी लेके आएगी। साथ में ये चीज़ भी बिल्कुल क्लियर नहीं होती, क्योंकि नेक्स्ट सेंटेंस में ये बोला जाता है कि जो अंडरलाइंग प्रिंसिपल्स होंगे ना वो फेसलेस और ट्रांसपेरेंट रेगुलेटरी इंटरवेंशन के बेसिस पे टेक्नोलॉजी को यूज़ किया जाएगा। कहने का मतलब आप जो कुछ भी कर रहे हो उसमें चल ही टेक्नोलॉजी का रोल रहा है। तो यहाँ पर ह्यूमन फेस जो है वो धीरे धीरे एक तरीके से एक ऑब्जेक्ट बन के रह गया है जिसके बारे में केवल बातचीत होती है, जिस पे केवल शक किया जा रहा है, सस्पिशियन ऑब्जेक्ट बन के रह गया है। ठीक है, तो ह्यूमन जो रोल होना चाहिए टीचर्स के रोल में या फिर किसी भी तरीके से या एक सिविल सोसाइटी के तौर पे जहाँ पे हेट स्पीच को हम कंट्रोल करें, वो आज मशीन्स करेंगी। तो जो आशा है कि अब ये जो रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ फेसलेस एक्सरसाइज करेंगी कि हाँ जो यूनिवर्सिटी हैं, एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस हैं, वो अपने खुद की डिटेल्स हैं वो ऑनलाइन अपलोड कर देंगी और उसको सॉफ्टवेयर चेक कर देगा, फिर जवाब दे देगा कि हाँ भाई अप्रोप्रिएट है इनका स्टैंडर्ड काम करने का, पढ़ाने का, या फिर नहीं है। बस इसके बेसिस पे अगर काम होगा तो पॉइंट ये आता है कि आशा तो ये है कि फेसलेस एक्सरसाइजेज जो होंगी ना, रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ जो करेंगी, वो कहीं ना कहीं ग्रेटर इम्पार्शियलिटी दिखाएंगी ये और एफिशिएंसी लेकर के आएगी, चाहे वो हायर एजुकेशन सिस्टम हो। तो डिजिटल टेक्नोलॉजी आज के टाइम पे लगातार बढ़ती जा रही है, इसका डोमेन लगातार बढ़ता जा रहा है। आज ये ध्यान देने वाली बात है कि जो वैल्यूज़ वैल्यू बेस्ड सिस्टम जो होता था ना, वो अब धीरे धीरे कहीं ना कहीं टेक्नोलॉजी पे शिफ्ट होता चला गया है। ठीक है, अब लास्ट में राइटर एक लाइन बड़ी अच्छी बोलते हैं कि एथिक्स है ना, वो फेद से शुरू होती है। आप क्या मानते हो वहीं से आपकी नैतिकता आती है। अगर आपने मशीन्स को सब कुछ मान लिया तो उसी हिसाब से नैतिकता वहीं पे आने लग जाएगी। तो पॉइंट इतना सारा है कि किस तरीके से टेक्नोलॉजी जो ह्यूमन एजेंसी है उसको एक तरीके से साइड कर रही है। ठीक है, तो चलिए आर्टिकल भी ख़त्म होता अपना। Thank you.